हेलो एवरीवन, गुड इवनिंग। आज शेयर बाजार गिरा, बहुत दिन से एक्सपेक्ट कर रहा था गिर जा गिर जा गिर जा, लेकिन गिर ही नहीं रहा था। आज गिर गया। तो क्या मैंने पैसे बनाए? क्या मेरे पैसे नहीं लगे? द आंसर इज पैसे तो लगे हैं, पैसे तो लगेंगे। शेयर बाजार अगर गिरेगा तो अनटिल आप डेरिवेटिव trader हैं, cash market में अगर आप पोजीशन का काम करते हैं तो पैसे तो लगेंगे ही। और जो पैसे लगे हैं वो तो जो आए थे उसमें से कुछ परसेंटेज ही तो लगते हैं। टिपिकली मेरा एक ऑब्जर्वेशन है, मेरा लाइफ का एक्सपीरियंस है कि हर छोटी तेजी के अंदर में, छोटे छोटे तेजी आती है ना पाँच छह सात परसेंट के, हर छोटी तेजी के अंदर में जो भी पैसे कमाई होती है उसका पंद्रह बीस परसेंट बाजार जो है वापस ले ले। तो आज वो दिन था कि बाजार का मूड खराब हुआ और बाजार ने पैसा ले लिया। थोड़ा चलता है, थोड़ा प्रसाद तो देना पड़ेगा ना। वेल, रीजन क्या है? अलग अलग तरीके की बातें चल रही है रीजन होने की। एक तो हमको पता है, देखिए मार्केट ओवरबॉट था, उसमें कोई डाउट नहीं है। और, uh, uh, कुछ स्पेसिफिक्स मार्केट के सेक्टर्स थे या सेगमेंट्स थे जिसपे बहुत ज्यादा तेजी चल रही थी, एज इफ उनके बिना कुछ हो ही नहीं सकता, जैसे रेलवे stocks वगैरह इत्यादि इत्यादि। ठीक है, तो ओवरहीटेड था तो करेक्शन था। दूसरा एक बड़ा सा, आर्बिट सा रीजन था कि लोगों ने कहा कि राम मंदिर का वेट हो रहा था, राम मंदिर हो गया, अब मार्केट करेक्ट कर गया। तीसरा जो एक बात आ रही है वो है कि एक तारीख से सेबी जो है एक लॉ इंप्लीमेंट करने वाली है कि जो बाहर के इन्वेस्टर्स हैं जो इंडिया में आ रहे हैं, जिसको एफपीआई बोलते हैं, जो पहले एफआई कहते थे ना, उनका अगर इंडिया में कहीं पर भी पचास परसेंट से ज्यादा किसी कंपनी या ग्रुप के अंदर में लिया हुआ है तो उनको बताना पड़ेगा कि उस एफपीआई के पीछे पे कौन है। देखिए एफपीआई जो होता है ना वो बहुत ही उस तरह का स्ट्रक्चर होता है जहाँ पे हिडन भी होता है कि नहीं भी पता लगता है कि इसके पीछे में कौन है। तो ए, सेबी चाहता है कि स्पेशली अडानी वाला कांड के बाद में सेबी को लग रहा है कि एक तारीख से सबको ही बता दो भाई कि पीछे एफपीआई के कौन कौन है, ताकि हम लोग प्रॉपर ट्रैक कर सके कि किसका पैसा आ रहा है। तो ये एक तारीख से होने का पहले बात चल रही थी कि शायद ये पोस्टपोन हो जाएगा, सेबी, सेबी को रिप्रेजेंटेशन जा रहा था बैंकर्स वगैरह से, बट, uh, अब लग रहा है कि सेबी बहुत स्ट्रिक्ट हो गई है कि नहीं भैया मैं नहीं मानूँगा, ये तो आपको बताना ही पड़ेगा। तो उसके कारण भी देखिए रीजन कोई भी हो सकता है। डेटा क्या बोलता है? डेटा तो यही बोल रहा था बाजार के अंदर में कि बाजार एक्सपेंसिव है और हम सब इस डेटा को जानते हुए भी बाजार में इन्वेस्टर थे। ऑल्दो कुछ कुछ पोजीशन कम किए थे, कैश में आ गए थे, तो एक अच्छी बात है कि पूरा पैसा नहीं लगा, बट बाजार में तो इन्वेस्टर रहना ही पड़ेगा, बिकॉज जो स्ट्रक्चर हो गया बाजार का, जो ओवरऑल इंडिया का शेयर बाजार का जो स्ट्रक्चर बन गया है इसके अंदर में आपको इन्वेस्टेड तो रहना ही पड़ेगा। लेकिन हाँ, अगर आप मोमेंटम इन्वेस्टर है तो हो सकता है कि आप अपना प्रोसेस को थोड़ा चेंज कर लेते हो। सकता है कि आप ओवर हीटेड सेक्टर से निकल के, हो सकता है जो कि सेक्टर उतना नहीं चले उसमें घुस जाते। बहुत सारे इफ्स एंड बट्स है, बोलना बहुत आसान है, वीडियो रिकॉर्ड कर दो, कोई भी कुछ भी बोल देगा, वीडियो रिकॉर्ड करके चले जाओ, तो उससे क्या आपके पैसे जो लगे हैं वो वापस आ जाएंगे, या प्रोबेबली आपके पैसे बाद में जो आएंगे वो क्या मैं भी दे दूंगा। ये सब बोलने वाली बातें हैं। यूट्यूब के अंदर में वीडियो रिकॉर्ड करना इजी हो गया आजकल, क्योंकि लैपटॉप सामने है और हम यहाँ पर आके कुछ भी बोल देते हैं। गेस वर्क है, फाइनली गेस वर्क है। हमें भी नहीं पता था कि आज बाजार टूटेगा, किसी को भी नहीं पता लगा। हाँ, जो डेटा ड्रिवन होते हैं, स्मार्टर होते हैं, वो पोजीशन अपना कम कर लेते हैं। तो बेसिकली बाजार का रिस्क जो है ना, वो मैनेज करने का सबसे बढ़िया तरीका होता है position sizing, कि एक स्टॉक के अंदर में ओवर एक्सपोज मत करो, एक सेगमेंट, एक थीम के अंदर में ओवर एक्सपोज मत करो। जब भी आप ज्यादा इन्वेस्टमेंट कहीं हो जाए और बहुत पैसे बन जाए तो वहां से थोड़ा पैसा निकाल लो, कहीं और डाल दो। तो ये रोटेशन जो है ना शेयर बाजार का, ये सर्व सर्व परम है, ये इसी से ही आप बचते हैं, नहीं तो बड़ा पैसा लगने में ज्यादा टाइम नहीं लगता है। हैविंग सेड that, आज चलिए एक दो बातें करते हैं, स्क्रीन शेयरिंग करता हूँ, इससे अपने बात निकालने की कोशिश करते हैं कि ये बाजार जो है ये कहाँ तक जाएगा और हमको क्या करना चाहिए। बिकॉज अल्टीमेटली सौ मुद्दे की बात यह है कि अभी हम क्या करें, क्योंकि बाजार तो गिर गया। तो बाजार की जब हम लोग बात करते हैं तो एक बार हम यहाँ पर चार्ट देख लेते हैं, बाजार को ड्राइव किसने किया था। अगर आप बाजार का ओवरऑल स्ट्रक्चर देखें पिछले कई महीनों का, तो सबसे बड़ा ड्राइवर शेयर बाजार का था पीएसयूज। और पीएसयूज के अंदर में भी रेलवे और डिफेंस, आई थिंक ये दोनों जो सेगमेंट थे ये जबरदस्त तेजी में थे और काफी ना काफी कहीं ना कोई रीजन ये ओवरबॉट भी हो चुके थे। आप देखिए इनका फंडामेंटल हिस्टोरिकल डेटा उतना जस्टिफाई नहीं कर रहा था, लेकिन हाँ ये फ्यूचर होप स्टोरीज थे। और जब भी आप होप होप स्टोरी में पैसा डालेंगे तो आप पैसा कमाने का होप ही में तो हैं, और अगर आप होप में हैं तो नुकसान का भी होप आ सकता है ना, बिकॉज पैसा कमाने का होप और नुकसान का होप तो दोनों एक साथ ही चलेगा, करेक्ट। तो बाजार के अंदर में पीएसयू जो चले हैं एक होप स्टोरी के कारण, वो थोड़े ओवरबॉट हो गए थे। और आज की जो सेल आई है वो कहीं ना कहीं पीएसयू लेड सेल ही है, राइट। और मुझे लगता है कि सिलेक्टिव पीएसयू, जो कि मैं बार बार कह रहा हूं कि हर तरह के पीएसयू में पैसा नहीं डालना अपने को, बट वो सिलेक्टिव पीएसयू में पैसा डालें। देखिए पीएसयू स्टोरीज तो इंटैक्ट है, उसमें कोई डाउट नहीं है, वो सिलेक्टिव पीएसयूज में अगर हम पैसा डालें जहाँ पर आपका कोई ना कोई बिजनेस जस्टिफिकेशन होता है, जो पुराना इनका जो परफॉर्मेंस है प्लस जो फ्यूचर में टेलविंड आ रहे हैं, वो दोनों जस्टिफाई होना चाहिए, तब उस पीएसयू के अंदर में हम पैसा डालें। वहाँ पर मेरा रिस्क जो है वो मुझे लगता है कंट्रोल्ड में है। या अगर सपोज स्टॉक गिर भी गया है तो हाई चांस है कि वो स्टॉक वापस से आपको मौका देगा आगे बढ़ने के लिए। जैसे एग्जांपल देता हूँ, ये आईआरसीटीसी आप देखिए इसके अंदर में एक रेवेन्यू ग्रोथ है, राइट। यहाँ पर आप देखिए ब्रेकआउट हुआ, मोमेंटम आया, मोमेंटम है, थोड़ा सा जल्दी मोमेंटम बिल्ड हो गया इसलिए ये एक्सपेंसिव आ गया, अभी करेक्ट कर रहा है, चांसेस है कि ये यहाँ से रिवर्स बैक कर जाए, चांसेस है। हाँ, जैसे इंजीनियर इंडिया, अब देखिए रेवेन्यू फ्लैट है, एबिटा पॉजिटिव है, लेकिन मोमेंटम है, जब तक मोमेंटम है, ब्रेकआउट आया अच्छा है, थोड़ा करेक्शन हुआ वापस से रिकवर कर सकता है। तो कई ऐसे स्टॉक आपको मिलेंगे पीएसयूज में जहाँ पर रेवेन्यू जस्टिफाइड है हिस्टोरिकल और मोमेंटम जो है वो आज की डेट में भी इंटैक्ट है, तो वहाँ पर तो वापस रिवर्सल की पॉसिबिलिटीज है, राइट। लेकिन सपोज अब आपको डर लगने लग गया और आपको लगता है ना बाबा पीएसयूज में अब अपने को काम नहीं करना है बिकॉज ये तो लाली देख के एक बार तो घबराहट हो गई है, तो बेटर तरीका है मजाना पार्टिसिपेट करने का कि जो कंपनीज में fundamentals जस्टिफाइड होते हैं, और वो आपको कैसे पता लगेगा, आप अगर इसमें कॉम्बिनेशन स्कैन में जाएँ तो यहाँ पर आप फीपा में जाओगे ना, तो ये कंपनी जिनके फंडामेंटली जिन्होंने अच्छा काम किया पिछले कुछ क्वार्टर्स में और जिनका बेसिक फंडामेंटल अच्छा और जो 52 वीक हाई जोन में है, तो ये जो फीपा stocks है ना, ये है इंटरेस्टिंग stocks. तो अगर आप फीपा stocks को ट्रैक करो, which is basically fundamental driven stocks, जो प्राइस एक्शन भी दिखा रहे हैं, ये stocks जो हैं स्पेशली वो stocks जो ग्रीन है, I think इन stocks के ऊपर मैं अपने को दिमाग लगाना चाहिए बिकॉज गिरते हुए बाजार में भी ये ग्रीन है और इनका फंडामेंटल भी जस्टिफाई करता है इनका ग्रीन होने का। तो अगर इन stocks के अंदर में हम अपने आप को पार्क करें तो रिस्क रिलेटिवली लेसर होना चाहिए vis-a-vis the stocks which are not justifying the fundamental action. जैसे ज्योति लैब आप देखिए, इतना जबरदस्त मूवमेंट है, ग्रीन भी आज सेल्स दे ग्रोथ देखिए, एबिटा मार्जिन कितना एक्सपेंड कर रहा है, ऑल्दो महँगा हो गया स्टॉक, मे बी थोड़ा करेक्ट हो जाए। ये देखिए यहाँ पर एक महँगा का इंडिकेशन, मे बी करेक्ट हो जाए, बट ये सब stocks में क्या है ना, बाजार जैसे रिकवर करेगा ये सारे stocks भी फटाफट रिकवर करेंगे और आपको रिटर्न देके चले जाएँगे। तो now let's come back, the point ये है कि come back to the basics, ये पीएसयू वाली स्टोरीज भी चलती रहेंगी, बट उन्हीं stocks पे फोकस करो जहाँ पे fundamentals लास्ट कुछ दिनों में लास्ट कुछ क्वार्टर्स के जस्टिफाई करता है और इनके अंदर में अगर बाजार गिरा हुआ भी रहेगा तो मुझे नहीं लगता है बहुत ज्यादा लॉस होने की संभावना है। ठीक है, अभी थोड़ा बहुत हमको दिख रहा है लॉस हुआ है, देखिए बाजार है तो लॉस तो होगा ही, थोड़ा बहुत हुआ है, बट ये सब रिकवर हो जाएँगे because every time market falls कोई ना कोई रीजन से रिकवरी आती है और generally recovery is led by जबरदस्त इन्वेस्टिंग जो India Retail Investor अब कर रहा है। Alright, so I hope this video was useful और आपका थोड़ा नर्व शांत हो गया होगा। देखिए पैसे मेरे भी लगे, सबके लगे, बट इंपॉर्टेंट ये है कि किसके चेहरे पे अभी भी स्माइल है, क्योंकि ये जो लगा है ये तो जो आया था उसमें से थोड़ा सा गया है और आने वाले दिनों में और बहुत आएगा। तो टेंशन मत करिए, अपना प्रोसेस को बनाइए, एंट्री का प्रोसेस और एग्जिट का प्रोसेस अगर वो डिफाइंड है ना तो कोई माई का लाल का हिम्मत नहीं है कि आपको शेयर बाजार के अंदर में पैसा कमाने से रोक सके। I hope you understood और I hope अपना ध्यान रखेंगे। प्लीज टेक केयर। जय हिंद, जय श्री राम।